नमस्कार। इस वीडियो में कुछ multiple choice questions PV Shelley पर। आ, सबसे पहला क्वेश्चन वो आप नोट कर लीजिए, जैसा कि मैं हमेशा आपको नोट करने को बोलती हूँ, डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ। तो when was Shelley born, जो ऑप्शंस यहाँ पर दे रखे हैं उनके अकॉर्डिंग seventeen ninety, seventeen ninety one, seventeen ninety two या फिर 1793। तो शैली का जन्म 1792 में फोर्थ अगस्त को हुआ था, 4 अगस्त को, इसको नोट कर लीजिए। और डेथ भी नोट कर लीजिए, उसकी जो डेथ हुई थी 8 जुलाई 1822 को। तो सबसे पहला काम तो यही कीजिए, वीडियो थोड़ा पॉज कीजिए और उसके बाद नोटबुक में ये दोनों डेट्स नोट कर लीजिए। 4 अगस्त सत्रह सौ बानवे डेट ऑफ बर्थ और 8 जुलाई 1822 date of death. Next question, what are Shelley's famous odes? तो शैली की जो प्रसिद्ध ओड्स हैं वो कौन सी हैं? To a skylark, ode to the west wind, both या नन ऑफ दीज। तो ये दोनों हैं या इनमें से कोई नहीं? तो ये दोनों ही शैली की फेमस ओड्स हैं, तो हमारा जवाब होगा सी, यानी कि बोथ। थर्ड क्वेश्चन है, which poem was published after Shelley's death? तो इनमें से कौन सी कविता शैली की मौत के बाद प्रकाशित हुई थी? To a skylark, stanzas written in dejection near Naples, Hellas या नन ऑफ दीज। तो टू अ Skylark ये आपने पढ़ी हुई है, और stanzas written in dejection near Naples, इस पर भी वीडियो अपलोडेड है, आपने देखा ही होगा। ये जो पोएम है स्टेंजाज रिटन इन डिजेक्शन, ये 1818 में लिखी गई थी, लेकिन पब्लिश ये 1824 में हुई थी, यानी शैली की डेथ के बाद। शैली की डेथ 1822 में हुई है और ये पोएम 1824 में पब्लिश हुई। तो ये पोस्थुमसली, पोस्थुमसली जब कोई बुक या कोई रचना लेखक के मरने के बाद प्रकाशित होती है तो उसको पोस्थुमस बोलते हैं। ये ऐसे ही किसी लेखक के लिखने के बाद उसकी बुक या किसी पिता के मरने के बाद उसका बच्चा पैदा होता है तो वो बच्चा भी पोस्थुमस ही कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ हमारा जवाब होगा बी। फिर third question, sorry fourth question देखते हैं। हु इज कॉल्ड, किसको कहा गया है? आ, अच्छा नहीं, किसको नहीं कहा गया, हु कॉल्ड, किसने कहा शैली को अ परफेक्ट सिंगिंग गॉड? शैली को एक परफेक्ट सिंगिंग गॉड किसने कहा? तो यहाँ जो ऑप्शंस हैं मैथ्यू आर्नोल्ड, एरिस्टोटल या फिर एल्गर्नन, चार्ल्स स्वाइनबर्न या फिर विलियम वर्ड्सवर्थ। तो शॉर्ट में इनको ए सी स्वाइनबर्न लिखा जाता है। तो स्वाइनबर्न ने आ, ये कहा है शैली के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, a perfect singing god. Shelley को कहा था ए सी स्वाइनबर्न ने। तो हमारा जवाब होगा C. Shelley wrote Adonais on the death of, तो शैली ने एडोनाइस लिखा है, ये एक एलेजी है, किसकी मौत पर लिखा है? कीट्स, वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज या फिर बायरन। तो ये जो एडोनाइस लिखा है वो कीट्स की मौत पर लिखा है, तो हमारा जवाब होगा ए। ये दोनों ही क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। शैली का एडोनाइस कीट्स की डेथ पर लिखा गया है, ये एक पेस्टोरल एलेजी है। Shelley was expelled from Oxford, Shelley को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से निकाला गया था because he published, क्योंकि उसने प्रकाशित किया था। क्या प्रकाशित किया था? Adonais, necessity of atheism, the Cenci या फिर हेलास। तो उसने प्रकाशित की थी एक पैम्फलेट, एक पर्चा निकाला था जिसका नाम था नेसेसिटी ऑफ एथीज्म। नेसेसिटी माने आवश्यकता, ऑफ एथीज्म माने नास्तिकता की। तो नास्तिकता की आवश्यकता, और भाई नास्तिक होना एक अपराध था। आज भी कुछ देशों में तो बहुत बड़ी सज़ा मिलती है, ब्लास्फेमी लॉज बहुत स्ट्रिक्ट हैं कई जगह, तो इसीलिए इनको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया था पीबी शैली को। तो हमारा जवाब होगा बी। याद रखिएगा नेसेसिटी ऑफ एथीज्म बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, what was the name of the boat, है ना, उस नाव का क्या नाम था? फ्रॉम विच, फ्रॉम विच नहीं होगा, इन विच ही सेल्ड, यानी कि PB Shelley sailed his last journey. तो जिस नाव में अपनी अंतिम यात्रा उन्होंने की उस शिप का या बोट का नाम क्या था? Don Juan, Don Quixote, Don या फिर नन ऑफ these. तो उस बोट का नाम था डॉन जॉन। तो हमारा जवाब होगा A. Shelley compares Skylark with, Shelley ने स्काईलार्क की तुलना की है। आपने स्काईलार्क पोएम तो पढ़ी है अच्छे से, नहीं पढ़ी हो तो एक बार ज़रूर पूरा पढ़ लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस पोइम के बीच में से पूछ लिए जाते हैं। फिलअप्स वाले जो क्वेश्चंस आते हैं वो पोइम के बीच में से आते हैं, आपको कोई लाइन कंप्लीट करनी होती है, एक वर्ड उसमें से छोड़ दिया जाता है, तो अगर आपने पोइम नहीं पढ़ी है तो आप नहीं कर पाएंगे अटैम्प्ट। तो शैली ने कंपेयर किया है स्काईलार्क को पोइट से, रोज़ से, ग्लोवर्म से या ऑल ऑफ these. तो इन सभी से तुलना की है अलग अलग स्टेंजाज में, आपको याद ही होगा। तो हमारा जवाब होगा डी, ऑल ऑफ these.
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है how does Shelley address Skylark Shelley Skylark को कैसे संबोधित करता है? Blithe spirit a divine bird both none of these तो आ, उसने अ डिवाइन बर्ड नाम से तो संबोधित नहीं किया है, उसको ब्लिद स्पिरिट कह के संबोधित किया है तो हमारा जवाब होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Explain the philosophy explain means समझाइए, व्याख्या कीजिए the philosophy उस दर्शन की प्रोपाउंडेड बाय जो कि प्रतिपादित किया गया है बाय शैली शैली के द्वारा इन the poem कविता में टू अ Skylark तो वो दर्शन क्या है? Death is the ultimate truth यानी जो मौत है वो अंतिम सच्चाई है। मैन नेवर फील सेटिस्फाइड मनुष्य कभी संतुष्ट महसूस नहीं करता। पेन एंड सोरो यानी दुख, पेन माने दर्द होता है और सोरो दुख होता है तो दुख दर्द आर कंकरेंट माने साथ साथ चलते हैं ऑफ़ लाइफ जीवन के, या फिर ऑल ऑफ़ these तो ये सारी ही फिलोसफीज़ उन्होंने दी हैं इस पोइम में। तो आपने अगर पूरी पोइम पढ़ी होगी तो आप पहचानेंगे कि ये सारी चीज़ें वहाँ पर दी हुई हैं। इसलिए मैं बार बार आपको कहती हूँ कि पोइम ज़रूर पूरी पढ़ लीजिए। तो ठीक है, ये दसवें वाले क्वेश्चन का जो जवाब हुआ, डी हुआ, ऑल ऑफ़ these. ये एक दूसरी बुक में और देख लेते हैं कुछ questions. P B Shelley is a famous romantic poet, ये आप जानते ही हैं, तो हमारा जवाब यहाँ ए होगा। फिर who is contemporary of Shelley तो शैली का कंटेम्प्रेरी कौन है? शैली शेक्सपियर, कीट्स, मिल्टन या पोप। तो जो शैली का कंटेम्प्रेरी है वो यहाँ पर कीट्स है। फिर who is not contemporary of Shelley तो इनमें से कौन शैली का कंटेम्प्रेरी नहीं है? कीट्स वो तो है ही कंटेम्प्रेरी, उसके साथ रहा था और उसी पर आ, उसकी डेथ पर पोइम लिखी है एडोनाइस। फिर कॉलरिज, कॉलरिज भी कंटेम्प्रेरी है शैली का। मिल्टन, मिल्टन शैली का कंटेम्प्रेरी नहीं है, तो हमारा जवाब सी होगा। फिर which poem is not of Shelley तो इनमें से कौन सी कविता शैली ने नहीं लिखी है? टू ए Skylark, ये तो आपने पढ़ी है और आपको मालूम है कि ये शैली की ही कविता है। The cloud, ये आपको मालूम है कि ये भी शैली ने लिखी है। Ode to the West Wind, ये भी शैली ने लिखी है, आपने पढ़ी होगी, मैंने इसका वीडियो भी अपलोड किया हुआ है। uh, फिर ओड टू the Skylark है ना, तो जो ओड है वो टू अ Skylark है, है ना? और उसमें ओड आगे वर्ड लिखा हुआ नहीं है, सिर्फ जो टाइटल है टू ए Skylark है, हालाँकि वो ओड ही है, लेकिन इस तरीके से उसका टाइटल नहीं है। तो यहाँ जो जवाब होगा वो डी होगा। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, Shelley is famous for, Shelley प्रसिद्ध है इमेजिनेशन के लिए, विट यानी अपनी बुद्धि की चतुराई के लिए, सेटायर व्यंग के लिए, नन ऑफ these. तो शैली अपनी इमेजिनेशन के लिए जाना जाता है, तो यहाँ जवाब हमारा होगा ए। फिर है शैली डाइड इन, तो डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ तो मैं आपको पहले ही नोट करा चुकी हूँ। फिर है शैली वॉज बॉर्न, ये भी आप जानते ही हैं, पहले ही नोट करा चुकी हूँ। Which poem is not of Shelley, इनमें से कौन सी पोइम है जो शैली की नहीं है? The cloud शैली की है, टू नाइट शैली की है, the invitation शैली की है, टू ऑटम ये कीट्स की है, है ना। तो हमारा जवाब यहाँ पर होगा डी। ये एक और तीसरी किताब है, इसमें देखते हैं to which age does P B Shelley belong, Elizabethan age, तो ये तो आप जानते ही हैं रोमांटिक एज, पहले भी आ चुका है ये क्वेश्चन, तो यहाँ जवाब डी होगा। इसके बाद ये जो अगला सवाल है, in which century was P B Shelley born, तो सत्रह सौ बानवे में क्योंकि उसका जन्म हुआ था, तो सत्रह सौ बानवे तो एटीन सेंचुरी ही हुई ना, एटीन सेंचुरी का भले ही एंड है वो, लेकिन यहाँ तो ऑप्शंस में दे ही नहीं रखा, fifteen century, sixteen century, seventeen century और नाइनटीन सेंचुरी दे रखा है, लेकिन सेवनटीन नाइन्टी टू तो एटीन सेंचुरी हुई। तो आ, भले ही ये जो क्वेश्चन है पहले भी आ, एक दो बार ऐसा हुआ है, तो ये क्वेश्चन होना चाहिए था to which century does P B Shelley belong, बजाय बॉर्न के, या एक क्वेश्चन होना चाहिए था कि किस सेंचुरी को वो बिलोंग करता है, तो वो नाइनटीन सेंचुरी को बिलोंग करता है, आ, क्योंकि उसने जो अपनी रचनाएँ लिखी हैं, जैसे कि नाइन्टी टू में पैदा हुआ, अब एटीन हंड्रेड में ये सेंचुरी ख़त्म हो गई, एटीन सेंचुरी, और नाइनटीन सेंचुरी शुरू होती है, तो जो उसने अपनी रचनाएँ लिखी हैं वो नाइनटीन सेंचुरी में लिखी हैं, तो वो नाइनटीन सेंचुरी का ही पोइट कहलाता है, है ना। तो यहाँ ये क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, for writing which pamphlet was Shelley expelled, तो ये इससे तो आप परिचित ही हैं, necessity of atheism. Which splendid elegy was written by Shelley on the death of Keats, इससे भी परिचित हैं आप, एडोनाइस लिखी है उसने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which verse form is the poem to a skylark composed, तो किस वर्स फॉर्म में लिखी गई है टू ए Skylark. अब यहाँ जो ऑप्शंस हैं ओड, बैलेड, लिरिक, एपिक, तो इनमें आ, आप जानते हैं कि ये ओड है लेकिन ये एक लिरिक भी है, है ना। जो लिरिक की क्वालिटीज़ हैं वो सारी क्वालिटीज़ इसमें हैं, लेकिन हम यहाँ पर जो मार्क करेंगे वो ओड ही मार्क करेंगे। Next question, point out the figure of speech in the following lines. तो यहाँ फिगर ऑफ स्पीच आपको बताना है। Our sweetest songs are those that tell of saddest thought. अब ये यहाँ पर वैसे ऑक्सीमोरोन है, लेकिन ऑक्सीमोरोन तो यहाँ दे ही नहीं रखा ऑप्शंस में, है ना। हमारे सबसे मधुर गीत वो होते हैं जो सबसे ज़्यादा दुखद विचारों के बारे में बात करते हैं, तो ऑक्सीमोरोन हुआ। अब जो ऑप्शंस हमारे पास हैं वो एलिटरेशन, हाइपरबल, सिमिली और एपोस्ट्रोफी हैं। तो इन ऑप्शंस में से हम यहाँ पर एलिटरेशन इसको मार्क करेंगे, क्योंकि देखिए एस एस साउंड रिपीट हो रही है ना, स्वीटेस्ट सॉन्ग्स, तो यहाँ पर हम एलिटरेशन ही मार्क करेंगे। फिर which figure of speech is use in the following line, यहाँ पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है? Hail to the blithe spirit, simile, hyperbole, personification, oxymoron. एक बार मैं फिर आपसे कहूँगी कि जो फिगर्स ऑफ स्पीच पर वीडियो है मेरा वो ज़रूर देख लीजिएगा। फिगर्स ऑफ स्पीच अगर आप आ, को नॉलेज है तभी पहचान पाएंगे। तो यहाँ hail to the blithe spirit ये कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है? देखिए उसका स्वागत कर रहा है Skylark का, पीबी Shelley स्वागत कर रहा है, बात कर रहा है उससे। तो वैसे तो यहाँ ऑप्शंस में एक इनको एपोस्ट्रोफी देना चाहिए था, जब किसी डेड ऑब्जेक्ट से या किसी पक्षी से, आ, किसी एब्सेंट व्यक्ति से या किसी फीलिंग से बात की जाती है तो वो एपोस्ट्रोफी होता है फिगर ऑफ स्पीच। लेकिन यहाँ ऑप्शंस में दे नहीं रखा। जो ऑप्शंस हैं सिमिली, हाइपरबल, पर्सोनिफिकेशन और ऑक्सीमोरोन। तो यहाँ पर हम इसको पर्सोनिफिकेशन मार्क करेंगे, क्योंकि वो जो बात कर रहा है, स्वागत कर रहा है, जैसे किसी इंसान का स्वागत किया जा रहा हो उस तरीके से उसका स्वागत करता है। ब्लिद स्पिरिट एक तरीके से खुशगवार व्यक्ति, तुम्हारा स्वागत है, तो पर्सोनिफिकेशन यहाँ पर हम मार्क करेंगे। फिर एट्थ क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन भी फिगर ऑफ स्पीच पर ही है, एट्थ भी। Which figure of speech is used in the following lines, तो इन पंक्तियों में कौन सा फिगर ऑफ स्पीच, कौन सा अलंकार प्रयोग हुआ है? लाइक अ पोइट हिडन, एक कवि की तरह जो कि छिपा हुआ है, in the light of thought, अपने विचारों की रोशनी में। ऑप्शंस हैं मेटाफर, सिमिली, हाइपरबल और एलिटरेशन। अब लाइक शब्द आ गया, तो जहाँ so like as words use किए जाते हैं वहाँ सिमिली होता है, तो हमारा जवाब होगा बी, सिमिली।
Next question, how many stanzas does the poem To a Skylark have? तो जो पोएम है टू ए Skylark उसमें कितने स्टेंजाज हैं? अब जो ऑप्शंस दिए हैं वो सारे ऑप्शंस गलत हैं, उसमें आपने मेरे साथ पढ़ा ही हुआ है पोएम को, तो आपको याद ही होगा कि 21 स्टेंजाज हैं। How many lines does each stanza of the poem To a Skylark have? तो हर स्टेंजा में टू ए Skylark के कितनी लाइंस हैं? 4, 5, 6, 7। तो आपको याद ही होगा कि उसमें हर स्टेंजा में 5 लाइंस हैं, तो हमारा जवाब होगा बी। फिर नेक्स्ट और last question, point out the figure of speech in the following lines. तो यहाँ फिगर ऑफ स्पीच बताना है। Like a glow worm golden in the dell of dew. तो देखिए, uh, जैसे मैं <laughs> बार बार कहती हूँ आपसे, तो देख ज़रूर लीजिएगा उस वीडियो को, जिससे आपको नॉलेज हो जाए कि देखिए यहाँ पर दो फिगर ऑफ स्पीच हैं। एक तो लाइक वर्ड यूज़ हुआ इसलिए यहाँ पर सिमिली हो गया, और ग्लो वर्म गोल्डन तो जी जी रिपीट हुआ, फिर dell of dew D D repeat हुआ। अब यहाँ ऑप्शंस में इन्होंने सिमिली तो दे ही नहीं रखा, तो इसलिए हम यहाँ एलिटरेशन मार्क करेंगे इसको, ठीक है। तो ये यहाँ पर जवाब हम ए मार्क करेंगे, यानी एलिटरेशन। तो ये थे कुछ multiple choice questions PB Shelley पर। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।